हेलो दोस्तों, मैं शिखा अपने चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों, आज मैं आगरे की बहुत ही फेमस मिठाई पेठे की मिठाई लेकर आई हूँ, जिसे लोग पेठा बोलते हैं और हमारे यहाँ इसे मुरब्बा बोला जाता है, बथुए का मुरब्बा। ये मिठाई बहुत ही लाजवाब और टेस्टी होती है, इसे सभी लोग खाना पसंद करते हैं। तो ये है डेढ़ के जी का भथुआ, इसे हम काट लेंगे और काटने के बाद ये बीज का जो भाग है इसे हमें चाकू की मदद से बहुत ही आराम से इसे निकाल लेना है। पेठे बनाने में ये बीज का भाग इस्तेमाल नहीं होता है, इसे काट कर निकाल लिया जाता है। इसे अलग हटाकर हम रख देंगे। इसका इस्तेमाल आप भथुए की बड़ी बनती है उसमें कर सकते हैं बीज निकाल कर, लेकिन मिठाई बनाने में इसका इस्तेमाल नहीं होता है, इसलिए इसे निकाल कर हम बाहर रख देंगे, अलग हटा देंगे। और जो भी इसमें बीज का भाग है, देखिए बीज आपको दिख रहा होगा, इसे हम काट कर अच्छे से निकाल देंगे। एक भी बीज इसमें नहीं होना चाहिए, तभी हमारी मिठाई अच्छी बनेगी। देखिए एक भी बीज अब नहीं दिख रहा है। अब इसे हम दो पीस में कर लेते हैं और छोटे-छोटे टुकड़े में यहाँ हम काट लेंगे, जिससे इसका छिलका निकालने में आसानी हो। छोटे पीसेस का छिलका निकालने में आसानी होता है। देखिए इस प्रकार इसे हमें छील लेना है। इसमें एक भी हरा भाग दिखाई नहीं देना चाहिए, बिल्कुल वाइट हो जाना चाहिए। इसका छिलका हमें अच्छे से निकालना है। उसके बाद इसे हम कांटे वाले चम्मच से इसे गोद कर तैयार कर लेंगे। देखिए ये कांटे वाले चम्मच से हम गोद कर तैयार कर लिए हैं, आप लोग को दिख रहा होगा दोस्तों। अब हम एक बड़े बर्तन में एक लीटर पानी लेंगे और इसमें हम एक छोटी चम्मच खाना खाने वाला चूना डालेंगे। जो चूने चूना हम पान में खाते हैं वही चूने का इस्तेमाल हम यहाँ पे करेंगे। तो इसे हम पानी में डाल देंगे और इसे हम अच्छे से पानी में मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद ये भथुए का कटा हुआ पीसेस जो है इसमें डाल देंगे और इसे सात से आठ घंटे के लिए चूने के पानी में हमें छोड़ देना है ढक के। देखिए सात से आठ घंटे हो चुके हैं। अब इसे हम चूने वाले पानी से बाहर निकालेंगे। तो इसे हम चूने वाले पानी से बाहर निकाल लेते हैं और इसे हम सादे पानी में दो से तीन बार अच्छे से बिल्कुल धो लेना है।
अच्छे से धोना इसलिए ज़रूरी है कि चूने का जो भी पानी इसमें हो वो निकल जाएगा। सादे पानी से हम इसे दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे और धोने के बाद इसके छोटे छोटे पीस हम कर लेंगे। जिस साइज़ का हमें Petha चाहिए उस साइज़ का हम यहाँ पर काट कर इसे छोटे छोटे पीस में कर लेंगे। तो पहले इसे हम धोकर निकाल लेते हैं पानी से और इसके बाद इसकी कटिंग कर लेंगे। चाहे तो आप बड़े साइज़ के भी पेठे बना सकते हैं, लेकिन छोटे साइज़ वाले ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इसे हम निकाल कर प्लेट में रख लेते हैं और इसे हम काट लेते हैं। काटने के बाद इसे हमें पानी में डालकर उबालना है दोस्तों यहाँ पे। तो देखिए इस तरह से हम छोटे छोटे पीस इसके कर लेंगे। हमें जिस साइज़ का Petha चाहिए हम काट लेंगे। इसमें पानी देखिए ये अच्छे से धुल चुका है और एक बड़े बर्तन में हम फिर से एक लीटर पानी लेंगे या इतना पानी लेंगे जिसमें पेठे ये जो भथुए का पीस है अच्छे से डूब जाए इसमें, उतना ही पानी हमें लेना है। और काट काट के हम बर्तन में इसे डालते जाएँगे। इसे अभी हमें उबालना है दोस्तों, तो इसलिए पानी थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल करें यहाँ पे, जिससे Petha जो है ये भथुए का जो पीस है वो पानी में अच्छे से डूब जाए। और इसे हम चूल्हे पर चढ़ा देंगे। देखिए ये लगभग 20 मिनट इसे हमें उबालना है। ये अच्छे से उबलना चाहिए पानी में। देखिए कितना अच्छा उबाल आ रहा है इसमें। तो ये हमारा 20 मिनट हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो गैस को पहले बंद कर देते हैं और इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। सारे को हम इसी तरह प्लेट में निकाल कर ये पानी इसका अलग कर लेंगे। अब हम एक केजी यहाँ पे चीनी लेंगे। इसे पहले हम निकाल कर ठंडा होने देते हैं और एक बर्तन में हम एक केजी चीनी ले लेते हैं। ये हमारा एक केजी चीनी है। अब हमें क्या करना है, एक बड़े बर्तन में हम पानी निकला हुआ भथुआ डालेंगे, जो उबला हुआ था उसे हम डालेंगे और इसमें हम चीनी डाल देंगे। चीनी और भथुए को हम अच्छे से मिक्स करेंगे यहाँ पे। इसमें हम यहाँ पे पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसमें जो भथुए में जो पानी है उसी से ये चीनी अच्छे से गल जाएगा। देखिए इसे हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हम गैस को जलाएंगे और इसे धीमी आग में चीनी घुलने तक पकाएंगे। चीनी का अच्छा चाशनी तैयार होना चाहिए। दो से दो तार वाली चाशनी तैयार होनी चाहिए, मोटी बिल्कुल। देखिए इसे थोड़ी देर ढक दिए थे तो देखिए भथुए से जो पानी निकला उससे चीनी अच्छे से गल चुका है, पिघल चुका है। अब इसमें हम फ्लेवर लाने के लिए केवड़ा जल डालेंगे। आप चाहे तो इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। और देखिए थोड़ी देर इसे चाशनी को हम पकाए हैं चूल्हे पे। देखिए लास्ट ड्रॉप आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा हो चुका है चाशनी का। तो इस तरह से हम इसे नीचे कर लेंगे और इसे जाली पर फैलाएंगे। चाशनी से इसे निकाल लेना है और इसे सूखने के लिए पंखे के नीचे हम डाल देंगे। ये देखिए, ये सूखने के लिए हम पंखे के नीचे इसे डाल दिए हैं। ये मुरब्बा हमारा बनकर तैयार हो गया है। आगरे की फेमस मिठाई पेठा बनकर तैयार है। आप घर में बड़े ही आराम से ये लाजवाब मिठाई, स्वादिष्ट मिठाई बना सकते हैं। तो दोस्तों, आज की रेसिपी मेरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।